नमस्कार दोस्तों स्वागते आप सभी का मैं हूँ आपका दोस्त और होस्ट एनके से नहीं और आप देख रहे हैं Help Any Type आज मैं यहाँ पर आपको एक कमाल का तरीका बताने वाला हूँ यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ कि किस तरह से आप माई के उसे टेस्ट कर सकते हैं कि यह जो बोया का माई का आपने ओडर किया है वो औरिजनल है या डूबलिकेट है तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि क्या प्रोसेस रहेगा सबसे पहले आपको अपने camera में जाना होगा camera में जाने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना होगा कि जो यहाँ पर आपको एक option मिल जाएगा barcode scan करने का अगर आपको ना मिले तो आप कोई भी app install कर सकते हैं उसके बाद आपको यह barcode दिखाई दे रहा है इस barcode का आपको सीधा scan कर लेना है scan करने के बाद यह direct इस तरह का एक interface open हो जाएगा यहाँ पर आपको यह जो number दिखाई दे रहे है solar digit के यह जो solar digit के number है वो आपको match करने होगे अपने बोया के mic पर लिखा हुआ है वो number से तो यहाँ पर जो मेरा number है बिल्कुल match कर रहा है यहाँ पर दोनों पर लिखा हुआ है 259690079 इसके बाद लिखा हुआ है 930101 01 के बाद लिखा है 1360 तो यहाँ पर जो है यह number बिल्कुल match हो चुका है यहाँ पर इसका मतलब यह जो है यह बोया का एकदम original my case से बिल्कुल यह proof हो चुका है तो इस तरह से आप भी जो है चेक कर सकते है या फिर यहाँ पर आपको एक option दिखाए दे जाएगा inquiry का तो यहाँ पर simply आप inquiry पर tap कर सकते है inquiry पर tap करने के बाद आपको यहाँ पर एक option दिखाए दे जाएगा कि जो बोया का माइक मैंने खरीदा है जिसके बार कोड़ वगेरा है वो सारे का सारा इससे मेच हो चुका है यहां पर बिल्कुल मेच हो चुका है इसका मतलब यह है कि यह जो है बोया का बिल्कुल ओरिजनल माइक है आपने जहां से भी अगर ओनलाइन ओर गया है तो ओनलाइ कि आज मैंने आपको बताई है बोया का माइक चेक करने की यह कोई भी नहीं बताता है लेकिन आज मैंने आपको यह बताई है तो इस वीडियो को जादा से जादा से जादा सेर कीजिए क्योंकि काफी लोग जो है माइक खरीदते रहते हैं तो उन्हें पता नहीं होता है कि वो जो product उनोंने खरीदा है माइक जो खरीदा है बोया का वो original है या डुब्लिकेटर तो इस तरह से वो चेक कर सकते हैं इसलिए इस वीडियो को जादा से जादा से शेयर केजिए तो मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैन वन्दे मात्रम